तो फ्रेंड्स, क्या हाल चाल आपका स्वागत है आपके अपने सब BUSINESS ACADEMY में। मैं हूँ prince Gupta और आज का हमारा टॉपिक है खाली समय का सही इस्तेमाल कैसे करें। जी हाँ दोस्तों, खाली समय का सही इस्तेमाल करके आप एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी और एक्स्ट्रा एक्टिव भी रह सकते हैं और जिसके कारण आपकी पैसिव इनकम भी जनरेट हो सकती है। जी हाँ दोस्तों, इसमें हमने आपको के लिए सिक्स पॉइंट लाए हैं, जिसमें से अगर आपने कुछ पॉइंट को भी अपने अंदर ले आए तो गारंटेड है आप एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी एंड एक्टिव हो जाएँगे और जिससे आपकी पैसिव इनकम अपने आप जनरेट होने लगेगी। सबसे पहला पॉइंट आता है मेडिटेशन। मेडिटेशन एक बहुत ही कॉमन शब्द है, लेकिन मेडिटेशन में क्या होता है, आप मेंटली फिट हो जाते हैं, जिसके कारण आपका कंसंट्रेशन पावर इंक्रीज हो जाता है, आपकी लर्निंग पावर इंक्रीज हो जाती है और आपका प्रेजेंट ऑफ माइंड भी बहुत अच्छा हो जाता है, आपके अंदर गुस्सा कंट्रोल में आ जाता है, आप अपने माइंड पे कंट्रोल कर सकते हैं, जिसके कारण आप भी किसी भी डिसीजन को बहुत अच्छी तरीके से, बहुत ही शार्पली और बहुत ही ईजिली ले सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, ये सबसे पहला पॉइंट है जो मेडिटेशन। दूसरा पॉइंट है इसमें आपका है एक्सरसाइज। एक्सरसाइज से क्या होता है, आप फिजिकली फिट हो जाते हैं। फिजिकली फिट होने के कारण आप बहुत ही एक्टिव रहते हैं और बहुत ही अट्रैक्टिव दिखते हैं। आपको बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज नहीं करनी है, ज़्यादा से ज़्यादा पंद्रह मिनट आधा घंटा एक्सरसाइज करनी है। आपको कोई ज-, कोई भी आपको के बॉडी से इनकम नहीं जनरेट करनी है, बस आपको अपने आप को फिट रखना है। तो आपको आधा घंटा एक या पैंतीस पंद्रह मिनट एक्सरसाइज बहुत है। पर डे रेगुलर एक्सरसाइज करने से आप हमेशा फिट रहेंगे और बहुत ही एक्टिव रहेंगे, आप एकदम चार्ज्ड रहेंगे दिन भर। आपका दिनचर्या जो होगा बहुत ही अच्छा बीतेगा। अगर आप दिन में छोटी सुबह के समय थोड़ी सी एक्सरसाइज कर लेते हैं, शाम के समय थोड़ी सी एक्सरसाइज कर लेते हैं। जो तीसरा पॉइंट है बॉस, रीडिंग बुक। पहले पॉइंट में आपने अपने मेंटल को मेंटली फिट हो गए, दूसरे पॉइंट पर आपने आपको फिजिकली फिट कर लिया, तीसरा पॉइंट जो है आपका रीडिंग बुक। आप उसमें थोड़ा सा नॉलेज भर लीजिए। नॉलेज भरने का मतलब क्या है कि जब आप रीडिंग बुक की हैबिट को अपनी लाइफ में ले आते हैं, खाली समय में किसी भी, अ, किसी भी, अ, एक्सपीरियंस वाले पर्सन की आप बुक को रीड करते हैं तो उसमें आपको पता चलता है कि उन्होंने क्या गलती की थी, क्या उनके अंदर अच्छाइयाँ थी जिस कारण वो सक्सेस हुए, जिसके कारण उनके अंदर ये फेलियर आया। इसके कारण क्या होता है कि आप बिना कुछ गंवाए का-, काफ़ी सारी नॉलेज अपने अंदर ले आते हैं, जिसके कारण आपको बहुत सारे स्कोप दिखने लगते हैं कि यार मगर मैं ये कर सकता, करता, कर, कर लेता हूँ तो मुझे ये स्कोप मिल जाएगा। देखिए बहुत सारे चीज़ें हैं आज हमारे पास, लेकिन हमें उसकी जानकारी नहीं, जिस कारण हम उस चीज़ों से वंचित रह जाते हैं। जैसे है कि आप यूट्यूब के थ्रू पैसे कमा सकते हैं, लेकिन जिनको नहीं पता है वो नहीं, उनको नहीं पता ना कि ये भी स्कोप है। लेकिन जब आप रीडिंग बुक करते हैं तो उसमें आपको पता चलता है कि कौन-कौन से ऐसे जरिए हैं, कौन-कौन से ऐसे सोर्स हैं जिसके कारण हम पैसे कमा सकते हैं, जिसके कारण हम अपने आप को और इम्प्रूव कर सकते हैं। सो दोस्तों, ये रीडिंग बुक की हैबिट भी बहुत अच्छी है, इसको भी आप अंदर ला सकते हैं। चौथा जो है, खाली समय में आप क्या कर सकते हैं, improve your English language. English language एक लैंग्वेज ही है, कोई बहुत ही बड़ा बम नहीं है, लेकिन हमारे आपके सोसाइटी में, हमारे आपके इंडिया में जो कल्चर है, इसमें इंग्लिश को बहुत ही हवा माना जाता है। अगर आप बहुत ही अच्छी तरीके से फ्रिक्वेंटली इंग्लिश बोल लेते हैं तो आपको ये बहुत ही नॉलेजेबल पर्सन माना जाता है। अगर आप किसी इंटरव्यू में गए हैं और आपकी इंग्लिश लैंग्वेज बहुत अच्छी है तो आपको कंपेयर टू सेकंड पर्सन जिसकी इंग्लिश लैंग्वेज नहीं अच्छी है उससे कंपेरेबल आपको बहुत ही अच्छा नॉलेज माना जाए, जबकि भले ही आपके पास नॉलेज थोड़ी सी कम हो, डजेंट मैटर, लेकिन अगर आप इंग्लिश बहुत अच्छी बोल लेते हैं तो आपको बहुत ही नॉलेजेबल समझा जाता है।
पांचवी जो है लर्न न्यू स्किल। जी हाँ दोस्तों, जो ऐसी स्किल जो आप अपने जीवन में, जो अपने आपके पहले की लाइफ में, जो आपने बचपन में छूट गई हो, आप ना कर पाए हो, जिसमें आपका इंटरेस्ट काफ़ी रहा हो, या जो भी आपको लगता है कि मैं ये चीज़ कर सकता हूँ, पार्ट टाइम में आप थोड़ा सा समय उसको दो। अगर आप रेगुलर किसी भी काम को कर रहे हैं, साल दो साल आपने रेगुलर किया तो आप उसमें इतनी अच्छी आपकी कमांड हो जाएगी, इतनी अच्छी पकड़ हो जाएगी, शायद वो कहीं आपका प्रोफेशन ना बन जाए, एक बहुत ही अच्छा प्रोफेशन आपका बन सकता है भविष्य में। और इससे क्या रहेगा, आपका जो शौक, जो सपना आपका अधूरा रह गया था, वो भी सपना आपका पूरा हो जाएगा। खाली समय का बहुत ही सही इस्तेमाल होगा लर्निंग न्यू स्किल में। जी हाँ दोस्तों, जो छठा पॉइंट है इसमें है part time business. Part time business में क्या रहता है कि आपने अगर किसी भी तरह के पार्ट टाइम बिजनेस को कर लेते हैं, आप कोई भी जॉब कर रहे हैं, अगर आपने पार्ट टाइम बिजनेस करना स्टार्ट कर दिया, इसमें आपका फैशन, प्रोफेशन और फाइनेंशियल तीनों कंडीशन बहुत ही अच्छी तरीके से इंप्रूव हो जाती है। इसमें क्या रहता है, आपका सोर्स ऑफ इनकम भी एक्स्ट्रा पैसिव इनकम जनरेट हो जाती है। जिसके कारण बहुत जब जेब में पैसा है तो सारी चीज़ अपने आप अच्छा है। पे पैसा जब आने लगता है, पैसिव इनकम जनरेट हो जाती है, एक्स्ट्रा इनकम जनरेट हो जाती है, तो बाकी अपने आप सारी चीज़ें अच्छी होने लगती है। सो दोस्तों, इस वीडियो को पूरा समराइज कर लेते हैं। हमने आपको इसमें छः पॉइंट बताए हैं। पहला मेडिटेशन, मेंटल फिट हो जाइए। दूसरा एक्सरसाइज, जिसमें फाइनल आप फिजिकल फिट हो जाइए। तीसरा रीडिंग बुक्स, जिसमें आप थोड़ा सा नॉलेज भर लीजिए। चौथा इंग्लिश लैंग्वेज, जिससे आपकी बोलने की, आपकी जो प्रेजेंटेशन है वो अच्छा हो जाए। पांचवा point learn new learn new skill, जिससे आप अपने अंदर कुछ हुनर जनरेट कर लें। पांचवा और छठा जो है आपका वो है पार्ट टाइम जॉब। जब पार्ट टाइम जॉब करेंगे तो पैसा अपने आप आना शुरू हो जाएगा। हाँ जी हाँ दोस्तों, खाली समय में इन छः चीज़ों को अगर आप कुछ कर लेते हैं तो गारंटेड है, साल भर अगर आपने रेगुलर इस तरह से किया तो आपका पैसिव इनकम भी जनरेट होने लगेगा, आप एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी भी हो जाएंगे और आप एक्स्ट्रा अट्रैक्टिव भी हो जाएंगे। आप कहीं से भी किसी से भी कैसे भी बात कर सकते हैं, आपको अंदर से हेजिटेशन नाम की चीज़ एकदम ख़त्म हो जाएगी। जी हाँ दोस्तों, अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो हमारे वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को जितना ज़्यादा से ज़्यादा हो सके अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर करें। और इस वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much.